शिमला के ऐतिहासिक रिज मैदान पर एक जून से शुरू होने वाले अंतर्राष्ट्रीय शिमला समर फेस्टिवल के दौरान पुलिस का कड़ा सुरक्षा पहरा रहेगा। शहर को पांच सैक्टरों में बांटा गया है। सैक्टरों की सुरक्षा निगरानी का जिम्मा पुलिस के आला अफसरों पर रहेगा। पुलिस प्रशासन की तरफ से ऐसा प्लान बनाया गया है कि भीड़ को नियंत्रित करने के लिए स्पेशल तीन गेट बनाए गए हैं। अगर भीड़ ज्यादा हो जाए तो आउटर गेट से भीड़ को बाहर कर दिया जाएगा। पंडाल के चारों तरफ लगे सीसीटीवी कैमरे की नजर रहेगी। समर फेस्टिवल के दौरान 150 पुलिस जवानों की तैनाती की गई है। खासकर पुलिस हुड़दंग मचाने वालों पर कड़ी नजर रखेगी। समर फेस्टिवल के दौरान यदि रिज मैदान पर ज्यादा भीड़ उमड़ती और रिज मैदान पूरी तरह से भर जाता है तो पुलिस लोगों को रिज पर जाने से रोक देगी।
हमने पूरी पर्याप्त तैयारियाँ की हैं। अभी हमने शिमला डिस्ट्रिक्ट में जो हमारा बड़ा मेन फेस्टिवल समर फेस्टिवल जो रिज मैदान पर आयोजित होता है, उसको लेकर के हमने शिमला का जो रिज मैदान है, आसपास के क्षेत्र हैं, उसको पांच भागों में विभक्त किया है, जिसमें कि कोर एरिया है जहाँ पे मेन रूप से, मुख्य रूप से आयोजन होगा। उसके बाद आउटर सेक्टर हमने इसमें बनाए हैं जिसमें एंट्रीज़ को हम सुनिश्चित करवाएंगे। उसके बाद एक और सेक्टर होगा जहाँ पे फ्री मूवमेंट लोग करते हैं और फिर ट्रैफिक के संचालन को लेकर के भी एक प्लान बनाया है। सो कुल मिलाकर पिछला जो हमारा एक्सपीरियंस रहा है उसको फीडबैक आधारित मानते हुए, फीडबैक मैकेनिज़्म की तरह लेते हुए हमने समर फेस्टिवल को लेकर के जो है अपनी पूरी तैयारी की है, जिसमें सुरक्षा भी है और साथ साथ में जो है वो ऑर्डरली रहे, ठीक तरीके से व्यवस्थित रहे, वो भी हम प्रयास करेंगे और ये सुनिश्चित कराएंगे कि रिज मैदान पर जितने दर्शक वहाँ पर आ सकते हैं उनकी संख्या के अनुरूप ही दर्शक वहाँ पे उपस्थित रहें। जब रिज मैदान भर जाए या उसकी कैपेसिटी से ज़्यादा लोग वहाँ पे हमको ऐसा प्रतीत हो कि हो सकते हैं, तब हम आउटर गेट से जो है वो लोगों की मूवमेंट को कंट्रोल करेंगे।
सर बात करें तो कितने जवान जो है इसमें लगाए जाएँ क्योंकि देखा जाता है लगा शाम के समय जो है काफ़ी भीड़ बढ़ जाती है और काफ़ी जो है हुड़दंगबाजी होती है तो जवान कितने तैनात रहेंगे इस समय?
काफ़ी संख्या में हमने जवान लगा रहे हैं, पाँच छः प्लाटून्स हम लगा रहे हैं। हर सेक्टर में एक राजपत्रित अधिकारी उनका इंचार्ज होगा, कहीं पे इंस्पेक्टर इंचार्ज होंगे। हमने एक अच्छा प्लान अपनी तरफ से बनाने की कोशिश की है और I assure कि एक अच्छी व्यवस्थित तरीके से इसका संचालन किया जाएगा।